Hello guys, welcome to centauri lighting industry. मेरा नाम है हर्षवर्धन सिंह और आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि जो सबसे ज़्यादा मार्केट के अंदर जिस चीज़ की डिमांड है, जो हमारा 9 वाट का आईसी DRIVER, ठीक है, 12 वाट का आईसी DRIVER का मटेरियल और 15 वाट का आईसी DRIVER का मटेरियल, ठीक है ना। तो क्या रहता है कि इसमें मार्केट में डिमांड तो काफ़ी अच्छी है, ठीक है ना। और जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था ACDC वाली में कि जिसकी डिमांड ज़्यादा रहती है उसमें भी प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा आती है। तो वही सेम प्रॉब्लम रिप्लेसमेंट की, ठीक है ना, कि कस्टमर के पास रिप्लेसमेंट बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है ना। आप इस मटेरियल पे आप मतलब HPF driver के मटेरियल आप 1 ईयर की या 2 ईयर की आप वारंटी देते हैं और जो आपका रिप्लेसमेंट कम से कम 30 से 40% का रिप्लेसमेंट आ जाता है, तो जो कस्टमर को होता है बहुत सारा लॉस हो जाता है। तो इसी सिलसिले में, इसी मुद्दे पर हमारी centauri lighting industry ने काफ़ी अच्छा रिसर्च किया है मार्केट के अंदर, ठीक है ना, और आपके लिए बेस्ट से बेस्ट DRIVER ढूंढ के लेके आए हैं जिसमें आपको रिप्लेसमेंट कम मिलेगा। और ये टेस्टेड एंड प्रूफ्ड DRIVER हैं जो कि हमारे कस्टमर सभी करंट में यूज़ कर रहे हैं और हमारे जो रेडी प्रोडक्ट्स हैं उनमें भी यूज़ हो रहे हैं, ठीक है ना। तो इनका रिप्लेसमेंट बिल्कुल कम से कम है, ठीक है ना। तो आपको आज मैं आपको जो हमारे सबसे हॉट सेलिंग जो मटेरियल होते हैं, जो सबसे हॉट सेलिंग DRIVER वाले मटेरियल होते हैं, ठीक है ना, जैसे 9 what, 12 what और 15 वाट, इसके बारे में आपको पूरा इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको कौन सा मटेरियल लेना है और कैसे लेना है और क्या लेना है, ठीक है। तो चलिए फिर बढ़ते हैं आज की इस वीडियो में। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे सामने जो मटेरियल रखा है, आप देख सकते हैं हमारे पास 9 वाट के DRIVER हैं और 12 वाट के DRIVER हैं और 15 वाट के ड्राइवर्स हैं, ठीक है ना। और MCPCB भी रखी हुई है, ठीक है, और हाउसिंग भी रखी हुई है। तो फिर हम जो सबसे पहला जो पार्ट होगा हमारा वीडियो का वो होगा 9 what DRIVER के ऊपर, ठीक है ना। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं सबसे ज़्यादा रिप्लेसमेंट जो शिकायत आती है वो 9 वाट के में ही आती है, ठीक है ना। तो जो 9 वाट का जो मार्केट में जो DRIVER अवेलेबल है वो मतलब काफ़ी कमज़ोर DRIVER होता है, जिसमें आप 1 ईयर की वारंटी दे तो देते हैं लेकिन आपका DRIVER ज़्यादा चलता नहीं है। तो इसको मद्देनज़र रखते हुए हम अपने DRIVER को देखिए खास आपके लिए एकदम डिज़ाइन करवाया है जिसमें आपको रिप्लेसमेंट कम से कम आए, ठीक है ना, और आपका जो DRIVER है वो भी अच्छा चले और उसकी लाइफ अच्छी हो, ठीक है ना। तो आप देख सकते हैं इसका SMD work देखिए सबसे पहले, ठीक है ना। तो SMD work में आप देख सकते हैं इसमें IC लगी हुई है, इसमें सारे डायोड्स लगे हुए हैं, इसमें सारे रेसिस्टेंस लगे हुए हैं, ठीक है ना। पीछे SMD work जो DRIVER का मेन होता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसमें SMD work कितना अच्छा है, कितना प्यारा SMD work है, ठीक है ना। और फिर नंबर दूसरे पे आते हैं हमारे जो होते हैं मतलब कंपोनेंट्स, ठीक है ना। तो कंपोनेंट्स में आप देख सकते हैं यहाँ पे 3 कैपेसिटर लगे हुए हैं और ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, ठीक है। PF भी अच्छा खासा बड़ा PF लगा हुआ है, ठीक है ना। और 2 MOV है और इसमें फ्यूज़ दिया गया है।
SMD work भी मस्त है इसका, और इसका जो कंपोनेंट्स है वो भी अच्छे हैं। तो SMD work क्या करता है, जो SMD होती है पीछे की, जो इलेक्ट्रिसिटी की जो सप्लाई होती है DRIVER के अंदर, वो उसको अच्छे से करके रखती है। लाइट का फ्लक्चुएट होना, ठीक है, लाइट का एकदम से आना, लाइट का डिम होना, ठीक है, इन चीज़ों को क्या है, जो SMD का पीछे वर्क होता है वो प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करता है अपने कंपोनेंट्स के अंदर, DRIVER के अंदर, ठीक है, जिससे क्या है DRIVER की लाइफ बढ़ती है। तो प्लीज़ इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, जो पीछे का वर्क है वो मेन होता है। तो हमारे DRIVER में आप देख सकते हैं कितना अच्छा वर्क है, ठीक है। तो इस DRIVER को आप कम से कम खरीद कर 1 से 1.5 साल की वारंटी आराम से दे सकते हैं। अगर आप 2 साल की भी देना चाहें 2 साल की भी आराम से दे सकते हैं, ठीक है ना। इसमें कम से कम रिप्लेसमेंट आएगा आपका, ठीक है। और अब अपन बढ़ते हैं जो हमारा HEAVY QUALITY का HPF quality का जो DRIVER है 12 वोट का, ठीक है ना। और 12 वोट का भी देख लीजिए। सबसे पहले मैं आपको जो सबसे अहम चीज़ होती है DRIVER की वो SMD work दिखा रहा हूँ। तो सेम SMD work इसमें भी हुआ है, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें भी IC लगा हुआ है, डायोड्स लगे हुए हैं और सारे रेसिस्टेंस है। तो पीछे मेन SMD ही होना चाहिए, ठीक है ना। DRIVER के अंदर कुछ भी, इसको भले से आप ना देखें, इसको ज़रूर देखना है, इससे ही आपके DRIVER की लाइफ बढ़ती है, इससे प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई होती है, ठीक है ना। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें भी अच्छे खासे कंपोनेंट्स लगे हुए हैं। इसमें एक बड़ा कैपेसिटर लगा हुआ है, ठीक है, और ट्रांसफार्मर लगा हुआ है बड़ा, 2 PF लगे हुए हैं, एक ड्रम कॉइल है इसमें, ठीक है, और इसमें आपका MOV लगा हुआ है और फ्यूज़ लगा हुआ है, ठीक है ना, आप जैसा कि देख पा रहे हैं, ठीक है। और जो नंबर दूसरा हमारा DRIVER है जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, 15 वॉट का। आप इसका सबसे पहले पीछे का वर्क देखिए। मैं सबसे पहले पीछे का वर्क दिखाता हूँ क्योंकि वही मेन होता है, ठीक है ना। तो आप इसमें देख पा रहे हैं, इसमें देखो पीछे का वर्क अच्छा है, इसमें भी 3 IC लगी हुई है, ठीक है ना, देखिए IC लगी हुई है, ठीक है। और इसमें पीछे छोटे छोटे जो रेसिस्टेंस लगे हुए हैं, डायोड भी लगा हुआ है, प्रॉपर अच्छा वर्क है, ठीक है ना। और ये देखिए इसका कैपेसिटर देख सकते हैं, कितना अच्छा कैपेसिटर है, कितना HEAVY QUALITY का और कितना बड़ा कैपेसिटर है। आप इसका वो देखिए, जो क्या कहते हैं इसका ट्रांसफार्मर है वो देखिए, देखिए सर कितना अच्छा ट्रांसफार्मर का वर्क हुआ है, ठीक है। इसमें देखो एक ये PF है, एक ये PF है, इसमें एक MOV लगा है और 2 फ्यूज़ लगे हैं। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा 15 वाट का है। आप इसमें आराम से 1.5 से 2 साल की वारंटी दे सकते हैं, ठीक है। तो एक ये हो गया। अब अपन चलते हैं हमारी MCPCB के ऊपर, ठीक है ना। तो मैं हमेशा वीडियो में अपने कहता हूँ जो MCB क्या bulb की आत्मा होती है, ठीक है। तो MCPCB अच्छी होगी तो आपका bulb भी अच्छे से वर्क करेगा, ठीक है ना। तो 9 वाट की MCPCB की ओर बढ़ते हैं। हमारे पास जो MCPCB है आप देख सकते हैं कितनी अच्छी क्वालिटी की MCPCB है, ठीक है ना। आप देख लीजिए कितना अच्छा क्वालिटी का MCPCB है, इसका ग्लो भी काफ़ी अच्छा है, ठीक है। और एक और टाइप की MCPCB है, ठीक है, इसका भी ग्लो काफ़ी अच्छा है, ठीक है। काफ़ी बढ़िया MCPCB है, स्पेशल ऑर्डर देके आपके लोगों के लिए तैयार करवाई है, ठीक है ना। और ये 9 वाट की MCPCB होगी। अब जो हमारी 12 वाट की MCPCB है उसकी ओर बढ़ते हैं। देख सकते हैं हमारी 12 वाट की MCPCB कितनी अच्छी क्वालिटी की है, इसका ग्लो बहुत अच्छा है। इसको हम पर्सनली खुद यूज़ कर रहे हैं, जितनी भी MCPCB आपको दिखा रहा हूँ सब यूज़ करके देख रहे हैं, इसका सबका ग्लो अच्छा है। हमारे रेडी प्रोडक्ट में भी काफ़ी अच्छी चल रही है, ठीक है ना।
और फिर हमारी जो आती है 15 वाट की, ये भी सेम क्वालिटी की है, बहुत अच्छी MCPCB है, ठीक है ना। इसका भी ग्लो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। और फिर मेन चीज़ जो होती है अपनी bulb के अंदर, जो इसके बिना तो bulb बन ही नहीं सकता, हाउसिंग, ठीक है। आप देख सकते हैं इसमें अपनी एल्यूमिनियम की हाउसिंग एकदम neat and clean whitish housing है, ठीक है। ये हमारा ब्रांड लोगो है, ठीक है, देख सकते हैं आप। और यही सेम अपनी जो 12 वाट की है वो है, देख सकते हैं आप, ठीक है, 12 वाट की और एल्यूमिनियम अंदर है, ठीक है। और यही हमारी जो 15 वाट की है सेम, ठीक है, 15 वाट की थोड़ी सी बड़ी होती है हल्की सी, ठीक है। हमारे ये कंपनी का लोगो और अंदर एल्यूमिनियम, ठीक है। और देख सकते हैं एकदम मिल्किश वाइट जो हमारे डिफ्यूज़र हैं, यही 12 वाट के देख लीजिए, ठीक है, और 15 वाट का, ठीक है। और ये हमारी टिकली है, ये 12 वाट की है, ये 15 वाट की है, ठीक है। क्या है, ऑलमोस्ट साइज सेम होता है 12 और 15 का, तो जो इनकी जो हाउसिंग होती है वो ऑलमोस्ट सेम होती है, ठीक है। और ये देखिए हमारी जो 9 वाट की जो हीट सिंक प्लेट है, टिकली बोलते हैं इनको, ठीक है। और इसके साथ आपको निकल क्वालिटी के B22 cap दिए जाएंगे। अब एक चीज़ और मैं आपके लिए लेके आया हूँ स्पेशल, ठीक है, ये है हमारा LPF driver 9 वाट वाला। अब जिनका सब लोगों का जिनका मतलब बजट कम है वो इसको भी कंसीडर कर सकते हैं, इसकी भी लाइफ ठीक होती है, आप इसमें भी 2 या 3 महीने की वारंटी आराम से दे सकते हैं। और इसका भी मार्केट में काफ़ी अच्छा सेलिंग है और इसका भी bulb ग्लो अच्छा करता है, ठीक है ना। आप इसमें अच्छी MCPCB use करेंगे तो उसका भी ग्लो काफ़ी अच्छा होता है, तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं, इसको भी कंसीडर कर सकते हैं अगर आपको आपका बजट कम है, अगर आपको लेना है। अगर आपको एक्स्ट्रा में लेना है तो ये भी हम सेल करते हैं। ये LPF driver है, मिनी DRIVER बोलते हैं इसको, ठीक है। जो सबसे मेन अपना होता है जिसमें अपन रख के मटेरियल सेल करते हैं, जो होता है बॉक्स, ये सबसे पहले देखा जाता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं हमारा बॉक्स भी कितना अट्रैक्टिव है, ठीक है। आगे bulb छपा हुआ है 9 वाट वाला और पीछे ये हमारा लोगो है, ठीक है। और आप देख सकते हैं इसका कलर कॉम्बिनेशन भी काफ़ी अच्छा है, इसमें जो टैक्स लिखे हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं, तो ये भी काफ़ी अच्छा लगता है देखने में, ठीक है। और जो हमारा 12 और 15 वाट के साथ, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इनके जो हाउसिंग होती है वो कॉमन होती है, ठीक है ना, सेम ही होती है। तो इसका ही बॉक्स देख लीजिए, पीछे ये bulb छपा हुआ है 12-15 वाट का और आगे लोगो, और इसका कलर कॉम्बिनेशन देख लीजिए आप, टेक्स्ट का फॉर्म देखिए, ठीक है, काफ़ी अच्छा है, ठीक है। तो आशा करता हूँ यहाँ तक आपको वीडियो समझ में आई होगी और अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी, अगर आपको समझ में आया है कि आपको कौन सा मटेरियल परचेज़ करना है, ठीक है ना, तो हमारी स्क्रीन पर जो नंबर चल रहा है आप तुरंत तुरंत उस पर ऑर्डर कीजिए, ठीक है। और आप हमारी वेबसाइट से भी ऑर्डर कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट का जो डोमेन है वो है centaurilightingindustry.com। आप वहाँ पर भी जाके ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं और इन ड्राइवरों को मंगा सकते हैं और अपने रिप्लेसमेंट को कम से कम कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ कमेंट कीजिए, ठीक है। और प्लीज़ आप जब सब्सक्राइब करते हैं तो प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर टच करिए, जिससे आपकी जो हमारी वीडियोज़ आएंगी उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द पहले से पहले मिल जाएगा। और जल्द से जल्द हमारी YouTube channel पर diwali product आ चुके हैं और diwali product के भी जल्द से जल्द आपकी वीडियो आने वाली है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको पता पड़ जाएगा कि diwali product क्या क्या आए और आप जल्द से जल्द ऑर्डर कर पाएँ। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।